अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग FSc part two physics chapter number thirteen class twelfth है, ठीक है। FSc means class twelfth और उसका हमारा चैप्टर नंबर थर्टीन Electromagnetism का जो मेन टॉपिक है जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था, और इस टॉपिक का नाम है circular motion of charge particle in uniform magnetic field. किसी भी चार्ज पार्टिकल का हम सर्कुलर मोशन देखेंगे uniform magnetic field में। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक डायग्राम बनाई है, ठीक है। तो डायग्राम को हम रहने देते हैं, पहले हम लोग सबसे पहले यहाँ पे एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे कि as the charge as the particle changes the direction of its velocity, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं कि पार्टिकल अपनी वेलोसिटी की डायरेक्शन बार बार चेंज कर रहे हैं, ठीक है। पहली वेलोसिटी कुछ अपवर्ड थी, देन मेरे लेफ्ट की तरफ, देन डाउनवर्ड, देन राइट की तरफ। तो इस तरह से इसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन बार बार चेंज हो रही है in response to magnetic field, magnetic field के लिहाज से। So magnetic force remains perpendicular to velocity. तो इस तरह से क्या होगा कि मैग्नेटिक फोर्स हमेशा क्या रहेगा, परपेंडिकुलर टू वेलोसिटी रहेगा। तो डायग्राम, डायग्राम से पहले आप लोगों ने ये लाइन पढ़ ली तो आप लोगों के कंसेप्ट इजीली क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोगों ने देखा है कि हमारे पास magnetic field लाइन है जो कि मैंने इनवर्ट क्रॉस से शो की है, जो कि इनवर्ट है, अंदर की तरफ है, पेज के अंदर की तरफ। और देन सेकंड बात यह है कि मैंने यहाँ पर एक चार्ज शो की है कि जो सर्कल, सर्कुलर के फॉर्म में घूम रहा है uniform magnetic field में, और जब ये घूम रहा है तो उसका जो मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है वो क्या लग रहा है, हमेशा इस वेलोसिटी के परपेंडिकुलर, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं परपेंडिकुलर, ये भी परपेंडिकुलर, ये भी परपेंडिकुलर और ये भी परपेंडिकुलर। तो हम लोगों ने कहा है कि यहाँ पे इसका सर्कल के सेंटर से इसका जो, अ, कोने तक का डिस्टेंस है वो क्या है, आर है। और फिर दूसरी बात हमने ये की है कि हमारे पास जो वेलोसिटी है उसकी डायरेक्शन क्या हो रही है, बार बार चेंज हो रही है, ठीक है। यहाँ से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। अब हम लोगों ने क्या करना है कि हम लोगों ने यहाँ पर प्लस क्यू चार्ज लिए, ठीक है, यानी पॉजिटिव चार्ज लिए। तो अब मैंने यहाँ पे आप लोगों को फर्दर आगे बताना है कि magnetic force on a charge particle by magnetic field. तो मैग्नेटिक फोर्स जो भी किसी चार्ज पार्टिकल पे लग रहा होता है magnetic field की वजह से, उसको हम लोग किससे शो करते हैं, F B is equal to Q V into B. Q V into B के जब हम लोग प्रोडक्ट लेते हैं तो हमारे पास क्या आता है, मैग्नेटिक फोर्स आता है। तो क्यू, ये हमारे पास वेक्टर फॉर्म में, तो उसको भी मैं क्या करूँगी, इसके ऊपर भी एरो लगाऊंगी। मैग्नीट्यूड के फॉर्म में अगर हम देखा जाए तो हमारे पास क्या आता है, F B is equal to Q V B sine theta. जब हमारे पास साइन थीटा हमारे पास क्या होगा, 90 डिग्रीज होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया वेलोसिटी और बी का आपस में क्या एंगल बन रहा है, आप लोग यहाँ से देख भी सकते हैं, ठीक है। ये इनवर्ट है तो ये आउटवर्ड है। लाइक अगर मैं यहाँ पे डायग्राम बनाऊँ तो ये कुछ ऐसा बनेगा। तो ये जो है इसका एंगल कितना बन रहा है, 90 बन रहा है। ये बी है और ये क्या है, वी है। तो इन दोनों के दरमियान में एंगल 90 बन रहा है। तो हम लोगों ने कहा है कि अगर ये एंगल 90 है तो हमारे पास जो एफ बी आएगा वो क्या आएगा, क्यू वी बी आएगा।
अब सेंट्रीपिटल फोर्स की बात करते हैं, वो आप पढ़ के आए M V square over R, और हमने कहा कि सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है, मैग्नेटिक फोर्स प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। तो हम लोग कह रहे हैं कि दोनों आपस में एक दूसरे के क्या इक्वल है, दोनों आपस में एक दूसरे को क्या करें, इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। तो F C is equal to F B कह दिया, यानी centripetal force is equal to magnetic force, और, अ, सेंट्रीपिटल फोर्स की जगह M V square over R लिख दिया और मैग्नेटिक फोर्स की जगह क्या लिख दी, क्यू वी बी लिख दिया। तो वी वी आपस में एक, एक, अ, दोनों साइड से कैंसिल हो जाएंगे, हमारे पास रह गया एम वी ओवर आर और क्यू बी रह गया। अब वी की जगह मैंने क्या लिख दिया, V is equal to R into, uh, angular velocity यानी ओमेगा। तो, अ, हम लोगों ने ये भी पढ़ा हुआ है पांचवें चैप्टर में, अ, एफ एस सी पार्ट वन में, ठीक है, यानी Physics class 11 में आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। V is equal to R omega होता है और V is equal to R omega को मैंने पुट किया फॉर्मूला में, तो मेरे पास क्या है, Q B is equal to M omega. तो यहाँ पे होप्स हो आप लोगों को नज़र आ रहा हो। तो हमारे पास क्या रह गया, Q B into is equal to M omega. लेकिन अगर मुझे सिर्फ ओमेगा चाहिए यानी एंगुलर वेलोसिटी चाहिए तो मैं क्या कर दूंगी, क्यू बी ओवर एम कर दूंगी, और ये मेरे पास क्या है, angular velocity of charge Q है। तो बहुत ही इजी वे में मैंने आपको इसकी पूरी की पूरी, अ, क्या कर दिया, कुछ ही लाइनों में मैंने सम अप कर दिया कि आप लोग अब एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे तो आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से समझ आ जाएगा। तो नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। तो हमारे पास क्या है कि टाइम पीरियड का हम लोग फॉर्मूला देखते हैं। टाइम पीरियड क्या होता है, टू पाई यानी पूरा circle, circumference of circle over, uh, omega. Omega क्या है, एंगुलर वेलोसिटी है। तो टी इज इक्वल टू क्या होता है, टू पाई ओवर ओमेगा होता है। तो हम लोगों ने ओमेगा की जगह क्या पुट किया, जो पिछले पेज में हमने निकाला है क्यू बी ओवर एम, यानी angular velocity of the charge particle की जगह हम लोगों ने Q B over M put कर दिया, two pi over Q B over M. तो हम लोगों ने इसको फर्दर सॉल्व किया तो two pi M over Q B बन गया, ठीक है। और अब हम लोगों ने यहाँ से टाइम पीरियड देखा है तो हमारे पास क्या निकला, time period two pi M over Q B. Two pi M over Q B is a time period of rotation of that charge particle. उसके बाद हमारे पास है एंगुलर फ्रीक्वेंसी। एंगुलर फ्रीक्वेंसी हमारे पास होता है कि रेसिप्रोकल ऑफ टाइम पीरियड होता है, यानी जितने, अ, जितने टाइम पीरियड में उसने अपना सर्कल, प-, पूरा कंप्लीट किया है, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंगुलर फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला देखेंगे। सिंपली हम लोग क्या करेंगे, टाइम पीरियड का रेसिप्रोकल होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो टाइम पीरियड वाला formula two pi over M, two pi M over Q B को मैं रेसिप्रोकल कर दूंगी, यानी Q B over two pi M, ये मेरे पास क्या होगा, साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी या एंगुलर फ्रीक्वेंसी होगा। अब इसको मैंने साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी क्यों बोला है, क्योंकि, अ, जब भी हम लोग इसको हम लोग साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी ऑफ पार्टिकल किसी भी फील्ड में, in a field, because this is the frequency At which particles revolves in a cyclotron. तो ये आ, ये वो फ्रीक्वेंसी होती है जिसमें ये वो फ्रीक्वेंसी होती है जिसमें वो पार्टिकल रिवॉल्व करती है साइक्लोट्रॉन के अंदर। अब साइक्लोट्रॉन होता क्या है? साइक्लोट्रॉन इज़ अ मशीन, एक मशीन होती है जो कि स्पीड अप करती है चार्ज पार्टिकल्स को। अब ये न्यूट्रल पार्टिकल्स को स्पीड अप नहीं कर सकती। इसके बारे में आपके कंसेप्चुअल क्वेश्चन में एक क्वेश्चन है जो कहा हुआ है कि why cyclotron is not used to charge, uh, to speed up the neutral particles. तो उसके बारे में इस तरह सवाल है, तो वो आप लोगों के इसी से आंसर निकल आता है, ठीक है। तो this, it is cyclotron frequency, ये साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी होती है। The frequency at which particles revolve, ये, ये वो फ्रीक्वेंसी जो कि पार्टिकल रिवॉल्व करती है और ये सेम किसकी तरह होती है, अ, यानी सेम वही सेम फ्रीक्वेंसी होती है, frequency of cyclotron, frequency of cyclotron के बिल्कुल बराबर होती है। इसीलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी, यानी ऐसी फ्रीक्वेंसी जो कि साइक्लोट्रॉन में जो फ्रीक्वेंसी दी जाती है उसके बराबर होती है, उसकी इसको हम लोग बोलते हैं साइक्लोट्रॉन फ्रीक्वेंसी। तो स्टूडेंट्स यहाँ से हमारा ये लेक्चर कंप्लीट होता है और मैंने पूरा का पूरा टॉपिक आप लोगों को इजी वे में करवा दिया। अगर आपको फिर भी समझ ना आए तो आप वीडियो को अगेन वॉच करें और इस तरह से अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन लाजमी प्रेस करें और दूसरों के साथ लाजमी शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह।